आप लोग देख रहे होंगे कि हम लोग बात कर रहे हैं भौतिक भूगोल के बारे में, और भौतिक भूगोल में हम लोगों ने लास्ट क्लास में महाद्वीपीय विस्थापन पर विस्तार से चर्चा की थी। आज की इस क्लास में हमें भूचुंबकत्व के मूल सिद्धांत के बारे में बात करनी है। और याद रखिए, सभी क्लासें आपकी सिविल सर्विस और आपकी स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं, क्योंकि आप देखेंगे कई लोगों के ये सवाल रहते हैं कि वो लोग वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कोई स्कूल टाइम में है, कोई कॉलेज लाइफ में है, तो क्या उनमें भी इस क्लास से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं या ये क्लास उनके लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती है। तो आप लोग याद रखिएगा, आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आप लोगों ने अपना पाठ्यक्रम देखा है और उसका सिलेबस की बात कर रहा हूँ और उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखें, तो आपने देखा होगा कि भौतिक भूगोल से आपकी परीक्षाओं में भी क्वेश्चंस आते हैं, तो आप लोगों के लिए भी ये क्लास महत्वपूर्ण होगी। और दूसरी बात, एक हमेशा आप लोगों से बोल रहा हूँ कि आप लोग NCERT बुक्स ज़रूर पढ़िएगा, उनसे आपका बेस मजबूत होगा। और जब हम लोग कोई स्पेशल बुक्स पुस्तक पढ़ते हैं ना, तो वहाँ आसानी भी होगी आपको, ठीक है। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो जो आपका प्रीलिम्स का सिलेबस है ना, जिसमें इतिहास हो गया, भूगोल हो गया, संविधान हो गया, इकोनॉमी अर्थव्यवस्था हो गई, विज्ञान हो गई, पूरा सिलेबस आपको यहाँ कवर मिल जाएगा और एक एक क्लास आप लोग जाकर देख सकते हैं। आज की क्लास का मतलब ये है कि जो हमारी पृथ्वी आप लोग देख रहे हैं ना, ये चुम्बक का काम करती है, और ये कैसे पता चला है और कैसे चुम्बक का काम करती है, इन सब के बारे में हमें बात करनी है। अगर आप लोगों ने NCERT पढ़ी होगी और बचपन में भी पढ़ी होगी, एक कहानी आप लोगों ने पढ़ी होगी, एक टापू, एक टापू आइलैंड का नाम आप लोगों ने सुना होगा। किसका? टापू का नाम। इस टापू का नाम था मैग्नेशिया। और कहते हैं कि इस टापू पर, इस आइलैंड पर जब आप देखिए भेड़ चराने वाले कुछ चरवाहे गए, तो आप देखेंगे कि जो चमड़े का जूता होता है ना, जूते में कील लगी रहती है, और वो कील किसकी रहती है? लोहे की रहती है। तो उन चरवाहों ने देखा कि उनके जूता की जो जूता है वो वहां कुछ पत्थरों से चिपक रहा है, वो पत्थर अपनी तरफ उनके जूते को खींच रहे हैं। तो कहते हैं कि वो अपने घर लाए और उसको देखा, उसी से चुम्बक की बात होने लगी। एक दूसरी कहानी भी है, और इस कहानी को आप लोग कर भी सकते हैं, अपने घर में भी प्रैक्टिकल कर सकते हैं।
लोहे की कोई भी वस्तु लीजिए आप लोग और उसे जमीन में दबा दीजिए, एक तरह से दफना दीजिए कुछ समय के लिए, और उसे जब वो जमीन से बाहर निकालेंगे तो वो लोहा चुंबक का काम करने लगता है। एक और आप देखते हैं कि जब आप लोग चुंबक को एक रस्सी में बांधकर लटका देंगे तो कहते हैं उसकी एक स्थायी दिशा रहती है, उत्तर दक्षिण। तो इससे ये तो क्लियर हो जाता है कि पृथ्वी पर चुंबक है, पृथ्वी चुंबक का काम करती है। अभी चुंबक आती कहां से है, ये भी तो सवाल उठता है। तो कई विद्वानों ने अपनी अपनी तरह से एक तरह से परिभाषा दी है, बताया हुआ है कि यहां से ये हुआ है, यहां से ऐसे आई हुई है। और आप लोग देखते हैं ना कि आप लोग किसी घटना से कोई भी जोड़ने की बात हो तो बता देते हैं, अच्छा ऐसा हुआ होगा, ऐसा होता होगा। फिर दूसरा आता है वो कहता नहीं ऐसा नहीं होता है, ऐसा हुआ होगा। तो एक विद्वान साहब, कुछ विद्वानों ने ये कहा है कि पृथ्वी के अंदर आप देखते हैं कोर, कोर गर्म रहती है पृथ्वी की, वहां देखते हैं आप लोग कि लोहा रहता है, और लोहा जब गर्म होता है तो वो पिघल जाता है, और पिघल जाता है लोहा तो उससे इलेक्ट्रॉन बाहर हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? बाहर हो जाते हैं। और बाहर हो जाते हैं तो आयरन बनता है आयनित, और वो पृथ्वी आप सभी जानते हैं कि घूमती है गोल गोल, और पृथ्वी के साथ वो आयनित भी, आयन भी घूमता है, और वहां से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ये बता तो दिया, लेकिन इसके विरोध में भी लोग खड़े हो गए कि भाई आप तो कहते हैं कि चुंबक को गर्म करते हैं तो उसका चुंबकीय गुण खत्म हो जाता है, तो फिर ये कैसे होगा? तो इस पर, इस व्याख्या पर भी आप देखिए प्रश्न चिन्ह खड़ा होने लगता है। तो दूसरे कोई और महोदय आते हैं, वो कहते हैं पृथ्वी के अंदर एक वायुमंडल है, वो कहते हैं कि वायुमंडल की ऊपरी पर, पर सूर्य की प्रकाश पड़ता है, सूर्य की किरणें पड़ती हैं और इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देती हैं, और जो आयरन हो, आयन बचता है ना वो वायुमंडल में घूम, वायुमंडल की उससे घूमता रहता है, और वहां से आप देखेंगे क्या होता है, चुंबक उत्पन्न होता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। और आपको बता दूं कि जो पृथ्वी है ना, आप लोग पृथ्वी देख रहे हैं ना, यहाँ भी आप देख लीजिए ये पृथ्वी है, गोल गोल आप लोग देख रहे हैं। पृथ्वी से कैसे कहते हैं कि कितना छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई तक ज्यादा प्रभाव चुंबक का देखा जाता है, लेकिन आप देखेंगे कि साठ हजार किलोमीटर की ऊंचाई तक इसका प्रभाव देख जा, देखा जाता है, जिसे चुंबकीय स्फीयर कहते हैं, सीमा कहते हैं। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा।
तो अब चलिए किताबी परिभाषा को हम लोग देख लेते हैं। एक तो ओवरव्यू एक तरह से आपको दे दिया है, आप लोग NCERT जरूर पढ़िए और बेहतर समझ में आप लोग आ सकेगा। तो सौरमंडल के कुछ अन्य ग्रहों की भांति पृथ्वी का भी अपना चुंबकत्व है। सौरमंडल में आप देखते हैं ना कि बुध हो गया, शुक्र हो गया, सबका अपना चुंबकीय क्षेत्र है। तो उसी में पृथ्वी का भी, पृथ्वी भी एक ग्रह है तो पृथ्वी का भी चुंबकीय क्षेत्र है, और जिसे आप लोग भूचुंबकत्व कहते हैं, ठीक है। और ग्रीक के प्रसिद्ध दार्शनिक थेल्स को चुंबक का ज्ञान था। कहा कि ग्रीक के प्रसिद्ध दार्शनिक थे थेल्स, इन्हें चुंबक का ज्ञान था, परंतु ग्रीक के निवासियों को चुंबक से दिशा ज्ञात करने का ज्ञान नहीं होता। जो चुंबक है ना, ये दिशा भी बताती है। आज से लगभग 2000 वर्ष पूर्व चीन के निवासियों ने दिशा का ज्ञान प्राप्त करने के लिए चुंबकीय कंपास का निर्माण किया था। कंपास आप लोग देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। परंतु पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का ज्ञान 1600 ईस्वी में हुआ, जब इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ के चिकित्सक विलियम गिलबर्ट ने अपनी पुस्तक, इनकी किताब थी डी मैग्नेट, में यह बताया कि पृथ्वी एक बेहद चुंबक, बड़ी चुंबक की भांति काम करती है, व्यवहार करती है। और गिलबर्ट ने यह भी निष्कर्ष निकाला कि भू चुंबकत्व एक चुंबकीय गोले की भांति है और पृथ्वी के आंतरिक भाग से पैदा होता है। और वर्ष अठारह सौ उनतालीस में गॉस ने यह भी सिद्ध कर दिया कि भूचुंबक का अधिकांश भाग पृथ्वी के आंतरिक भाग में पैदा होता है, पृथ्वी के अंदर के भाग में पैदा होता है। हालांकि कुछ भाग पृथ्वी के बाहरी भाग में भी पैदा होता है। और आधुनिक गणनाओं के अनुसार पंचानवे प्रतिशत भूचुंबक चुंबक पृथ्वी के द्विध्रुवीय चुंबक से प्राप्त होता है। फिर आप देखेंगे कि पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र एक बेहद शलाका चुंबक के समान होता है, जिसमें दो ध्रुव होते हैं और इन ध्रुव को क्रमशः उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव कहते हैं। और आपको बता दूं कि पृथ्वी के भी दो ध्रुव होते हैं। आप लोग देखेंगे एक उत्तरी ध्रुव ध्रुव हो गया पृथ्वी का और दक्षिणी ध्रुव हो गया। और वैसे आप देखिए सूर्य भगवान की अगर वजह से हम लोग देखें तो पृथ्वी आप लोग कहते हैं कि देखिए पूर्व है एक, ये पश्चिम हो गया, ये आप देखेंगे दक्षिण हो गया, ये उत्तर हो गया, ठीक है। लेकिन जो चुंबक है इसके भी दो ध्रुव है, एक आप देखेंगे दक्षिणी ध्रुव हो गया चुंबक का और ये उत्तरी ध्रुव हो गया। यहां भी आप देखेंगे प्रश्न चिन्ह खड़ा कर देते हैं आप लोग कि जब उत्तरी ध्रुव अपनी तरफ चुंबक के उत्तरी ध्रुव को कैसे खींचेगा, तो ये कहते हैं कि गलत नाम दे दिया गया बस, क्योंकि आप देखते हैं कि समान चुंबक के ध्रुव को आप लोग मिलाते हैं तो वो आकर्षित नहीं होती, वो चिपकती नहीं है। एक घर में आप लोग खेल, खेलते होंगे बचपन में, तब आपने देखा भी होगा, ठीक है। लेकिन आप देखते हैं कि चुंबक के दो ध्रुव हैं, एक आप देखेंगे चुंबक का उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी चुंबक का, ये आप देखेंगे दक्षिणी ध्रुव चुंबक का। और इस तरह से भी याद रखिएगा।
और पृथ्वी का द्विध्रुवीय चुंबक पृथ्वी के केंद्र पर स्थित होता है और इसका दिक् विन्यास पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की दिशा में होता है। जब पृथ्वी के अंदर स्थित शलाका चुंबक के अनुदैर्ध्य अक्ष को दोनों बढ़ाया जाता है, दोनों ओर, तो वह भूतल को दो प्रतिव्यासांत स्थानों पर परिच्छेद परिरक्षित करता है और भूतल पर इन दो बिंदुओं को उत्तरी और दक्षिणी चुंबकीय ध्रुव कहते हैं। चुंबक का दक्षिणी ध्रुव पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव भौगोलिक ध्रुव और चुंबक का उत्तरी ध्रुव पृथ्वी के दक्षिण भौगोलिक ध्रुव के निकट होता है। ये आप लोग फिर से याद रखिएगा कि जो चुंबक का दक्षिणी ध्रुव है, चुंबक का दक्षिणी ध्रुव है वो पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव के पास, और चुंबक का जो उत्तरी ध्रुव है वो पृथ्वी के दक्षिणी भौगोलिक ध्रुव के निकट होता है। यह आप देखिए, यह आप लोगों को दिख रहा होगा, यह आप देखेंगे यहाँ, ठीक है, ये तो आपका उत्तरी भौगोलिक ध्रुव हो गया, लेकिन दक्षिणी चुंबकीय ध्रुव यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी तरह आप देखेंगे ये आपका दक्षिणी भौगोलिक ध्रुव हो गया, पृथ्वी का ध्रुव, ये उत्तरी भौगोलिक आप लोगों को चुंबक का देखने को मिलेगा, ठीक है, चुंबकीय ध्रुव। और ये आप देखें जो रेखाएं मिलाती है ना चुंबक के उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से, तो इन्हें आप लोग चुंबकीय शक्ति रेखाएं कह देते हैं। दो ध्रुवीय चुंबक यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगी, दो ध्रुव, तो ये भी याद रखिएगा। और यदि किसी चुम-, छोटे चुंबक को किसी धुरी पर संतुलित किया जाए तो इसे धागे से लटकाया जाए तो पृथ्वी का दक्षिण, दक्षिणी चुंबकीय ध्रुव को आकर्षित करता है, यानी कि अपनी तरफ लाता है, खींचता है। और इसी, इसी प्रकार पृथ्वी का उत्तरी चुंबकीय ध्रुव उस चुंबक के दक्षिणी ध्रुव को आकर्षित करता है। इसका कारण यह है कि जब दो चुंबक को एक दूसरे के निकट लाया जाता है तो उसके समान ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और असमान ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित अपनी तरफ लाते हैं। समान ध्रुव, ठीक है, असमान ध्रुव अपनी तरफ लाते हैं और जो समान ध्रुव होते हैं वो एक दूसरे की दूर भागते हैं। और मुझे लगता है कि सभी ने किया होगा ये बचपन में, और अभी भी देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। चुंबकीय सुई को इस प्रकार से व्यवस्थित किया जाता है कि उसका उत्तरी ध्रुव पृथ्वी के उत्तरी, उत्तरी ध्रुव और उसका दक्षिणी ध्रुव पृथ्वी के दक्षिणी ध्रुव की ओर दिखाई देता है, होता है। और भूचुंबकीय क्षेत्र को चित्र में दर्शाया गया है और भूचुंबकीय क्षेत्र इतना सरल नहीं होता है जितना कि दिखाई देता है। इसके दो कारण हैं। प्रथम तो यह पृथ्वी के द्विध्रुवीय चुंबक के अक्ष के चुंबक के अक्ष के पृथ्वी के पृथ्वी के घूर्णन का अक्ष के सीध में नहीं है, बल्कि उसके साथ ग्यारह दशमलव माफ करिए ग्यारह डिग्री छब्बीस मिनट का कोण बनाता है। इसके परिणाम स्वरूप भूचुंबकीय ध्रुव पृथ्वी के भौगोलिक ध्रुवों पर स्थित नहीं होता है। आप देखते हैं कि पृथ्वी से के जो उत्तरी ध्रुव होगा उससे थोड़ा पास में रहेगा, दूर रहेगा ये चुंबक का ध्रुव। और पृथ्वी के द्विध्रुवीय चुंबक का अक्षांश अठहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट उत्तर और बा 290 डिग्री 40 मिनट पूर्व तथा 78 डिग्री 34 मिनट दक्षिण व 110 डिग्री 40 मिनट पूर्वी निर्देशांकों पर स्थित होता है। और दूसरे पृथ्वी के द्विध्रुवीय चुंबक के अतिरिक्त अनन्य चुंबक शक्तियां भी हैं और जिससे चुंबकीय ध्रुवों की स्थिति में अंतर आ जाता है। और पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुवों की वास्तविक स्थिति उनकी अपेक्षित स्थिति से थोड़ी भिन्न होती है। और चुंबकीय भूचुंबकीय चुंबक का दक्षिणी ध्रुव उत्तरी ग्रीनलैंड में थ्यूल वेधशाला के निकट चौहत्तर डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर पर और तथा उसकी इसका उत्तरी ध्रुव अंटार्कटिका के विक्टोरिया लैंड के उत्तरी पूर्वी किनारे पर और अड़सठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश तथा 145 डिग्री पूर्वी देशांतर पर आपको देखने को मिलेगा। एक बार आप लोग चित्र को देख लीजिए। देखिए ये भौगोलिक ध्रुव है पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव, तो आप देखेंगे इसका चुंबकीय उत्तरी ध्रुव यहाँ देखने को मिलेगा। एक समान जगह पर नहीं देखने को मिलता है, बगल में देखने को मिलता है। ठीक है, तो इसी की बात हो रही है। यहाँ भी आप लोग देख लीजिए, चित्र को देख लीजिए। और पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र इसके आकार से कई गुना बड़ा होता है और परंतु इसका स्वरूप और पवन के कारण बहुत ही विकृत हो जाता है। और सौर पवन के साथ सूर्य से आने वाले आवेशित कण सूर्य के सामने आने वाले चुंबकीय क्षेत्र का संपीड़न करते हैं और जबकि सूर्य से दूसरी ओर इसका वर्धन कर देते हैं। और भूचुंबकीय क्षेत्र अंतरिक्ष में सीमित सीमित क्षेत्र पर ही विस्तृत होता है और जिसे भूचुंबकीय मंडल कहते हैं, भूचुंबकीय मंडल कहते हैं। और यहाँ आप देखिए सौर पवन, सौर पवन के प्रभाव से अंतरिक्ष में भूचुंबकीय क्षेत्र में विकार। वायुमंडल में भूचुंबकीय क्षेत्र की शक्ति बड़ी तेजी से क्षीण होती है और सामान्यतः भूचुंबकीय शक्ति का ह्रास दूरी के घन के घन के अनुपात में होता है। वायुमंडल के ऊपरी भाग में सौर विकिरण से आवेशित कणों के लिए चुंबकीय ट्रैप बन जाते हैं और इस प्रकार कॉस्मिक विकिरण के क्षेत्रों अथवा वान एलन पेटियों का निर्माण होता है और ये पेटियां बाह्य भूचुंबकीय क्षेत्र की रचना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं और इन ध्रुवीय क्षेत्रों में चुंबकीय हलचल पैदा होता है और इनमें से वायुमंडल में 100 से 150 किलोमीटर ऊंचाई गैसों के चमकने से ध्रुवीय ज्योति प्रमुख है और वायुमंडल आयन मंडल में ध्रुवीय क्षेत्रों में बहुरंगीन प्रकाश को ध्रुवीय ज्योति कहते हैं और उत्तरी ध्रुवीय ज्योति को अरोरा बोरियालिस और दक्षिणी ध्रुवीय को अरोरा ऑस्ट्रेलिस कहते हैं। और चुंबकीय दिक्पात ये आप देख लीजिए, भौगोलिक ध्रुव हो गया और ये भौगोलिक आप देखेंगे चुंबकीय ध्रुव हो गया। भौगोलिक भूमध्य रेखा, आप लोग पृथ्वी के बीच में एक रेखा निकालते हैं ना, उसे ही पृथ्वी की भूमध्य रेखा भी कहते हैं। और जो चुंबक की आप देखें भूमध्य रेखा निकालेंगे तो वो आपको चुंबकीय भूमध्य रेखा कहेंगे आप लोग।
और एक बात आप लोगों को मालूम होनी चाहिए कि चुंबक को जब गर्म होती है तो उसका जो चुंबकीय प्रभाव होता है वो खत्म होता है। ये आप लोग भी चेक भी कर सकते हैं, घर में भी चेक कर सकते हैं। पृथ्वी का चुंबकीय अक्ष इसके घूर्णन अक्ष के साथ मेल नहीं खाता, बल्कि इसके साथ एक निश्चित कोण बनाता है। और पृथ्वी के चुंबकीय अक्ष और घूर्णन अक्ष के बीच बने कोण को आप लोग चुंबकीय दिक्पात कहते हैं। फिर से सुन लीजिए, पृथ्वी के चुंबकीय अक्ष अथवा घूर्णन अक्ष के बीच बने कोण को क्या कहते हैं? चुंबकीय दिक्पात कहते हैं, चुंबकीय दिक्पात कहते हैं। और आप देखेंगे यहाँ भी कुछ पॉइंट हैं, इन्हें भी पढ़ लीजिएगा। और चुंबकीय क्षेत्र के स्रोत अगर आप देखें तो भूचुंबकीय क्षेत्र पृथ्वी की अपेक्षा कम गति से घूर्णन करता है और दूसरे शब्दों में भूचुंबकीय क्षेत्र का स्रोत अर्थात भूक्रोड मेंटल की अपेक्षा कम गति से घूर्णन करता है। और इसमें असातत्य असातत्य के साथ साथ अपूर्ण अपरूपण पैदा हो जाता है और जिससे भंवर जैसी स्थिति पैदा होती है। यह बाह्य कोण के भंवर से मिलकर भूचुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन लाती है। धरती के अंदर की बात हो रही, कोर की बात हो रही है। और यह तथ्य स्पष्ट हो चुका है कि भूचुंबकीय क्षेत्र पृथ्वी की आंतरिक भागों के पदार्थों की स्थायी विशेषता नहीं है। किसी विशिष्ट सीमा से ऊपर तापमान बढ़ने से पदार्थ का चुंबकत्व समाप्त हो जाता है। पदार्थ का क्या होता है? चुंबकत्व, चुंबक का गुण समाप्त हो जाता है। इस तापमान को क्यूरी बिंदु कहते हैं। क्या कहते हैं? क्यूरी बिंदु कहते हैं। और यह विशिष्ट सीमा लोहे, मैग्नेटाइट और निकल के लिए क्रमशः आप देखेंगे 770 डिग्री, 580 डिग्री और तीन सौ अंठावन डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कोबाल्ट के लिए यह सीमा आप देखेंगे 1150 सेंटीग्रेड होता है। दाब में वृद्धि होने से क्यूरी बिंदु में कमी आ जाती है। दाब में वृद्धि होने से क्यूरी बिंदु में कमी आ जाती है और बाह्य कोण का उच्च तापमान और वहां पर तरल अवस्था में पदार्थ के होने से स्थायी चुंबकत्व संभव नहीं है। और इस प्रकार भूचुंबकीय क्षेत्र का सदा जनन और पोषण होते रहना चाहिए। इसका अर्थ है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में अत्यधिक विद्युत संचालकता से युक्त पदार्थ में विद्युत तरंग का पैदा होना आवश्यक है। ये परिस्थितियां बाह्य कोण में ही मिलती है। और भूचुंबकीय क्षेत्र के पोषण के लिए निम्नलिखित तीन संभावित स्रोत बताए गए हैं कि तीन जगह से उत्पन्न होती है। पहला आप देखेंगे चुंबक कहाँ से बताया गया उत्पन्न होना। पहला स्रोत पृथ्वी में उपस्थित रेडियोधर्मी पदार्थों का सक्रिय होना, क्योंकि रेडियोधर्मी पदार्थों के सक्रिय होने से ऊर्जा उत्पन्न होती है। और परंतु पृथ्वी के क्रोड में संवहनीय धाराओं के पोषण के लिए पर्याप्त रेडियोधर्मी सक्रियता के बारे में संदेह है। और यदि ऐसा होता है तो मेंटल में रेडियो धर्मी पदार्थ सक्रिय होने चाहिए और ऐसी अवस्था में भूपर्पटी का वर्तमान तापमान पर ठंडा होना संभव नहीं है। दूसरा स्रोत बताया गया है कि लोहे का मेंटल से क्रोड की ओर स्थानांतरण से संबंधित इस प्रक्रिया में क्रोड से गुरुत्व मुक्त हो जाता है और ऊर्जा उत्पन्न होती है और इस इस परिकल्पना के संबंध में भी आशंकाएं व्यक्त की जाती हैं। यदि यह प्रक्रिया ठीक ठाक ली जाए ठीक ठाक मान भी ली जाए तो भी इससे इसका बहुत पहले स्थगन हो गया था और यह प्रक्रिया इतनी शिथिल हो जानी चाहिए कि यह पर्याप्त ऊर्जा उत्पन्न करने में असमर्थ हो। तीसरा स्रोत बताया जाता है दाब में कमी होने से संबंधित। दाब में कमी होने से गुप्त ऊष्मा की भांति ऊष्मा स्वतंत्र होती है और यही परिकल्पना डिराक और रामसे के अध्ययन पर आधारित है। इसका विकास इजेद ने किया है और इनके अनुसार बाह्य कोण में संवहन बनने की क्रिया को आसानी से समझा जा सकता है, क्योंकि कम गहराई पर स्थित पदार्थों की अधिक गहराई के पदार्थ से ऊष्मा प्राप्त होता है और अतः इस परिकल्पना को सबसे अधिक मान्यता भी दी गई। तीसरी परिकल्पना को आगे हो सकता है कोई और भी विद्वान वैज्ञानिक आए और वो कोई और नई परिकल्पना दे दे तो उस पर भी चर्चा होने लगी गई। तो ये चलता रहता है। पहले आप लोग नहीं सुनते हैं कि इस इस ग्रह के इतने उपग्रह थे, वो कहता है फिर दूसरा आया उसने और खोज की तो उसके और उपग्रह बढ़ गए। तो ये नई नई खोजें होती रहती है, नई नई टेक्नोलॉजी आती रहती है। और इस तरह से आप देखेंगे आपका ये टॉपिक भी कवर होता है भू चुंबकत्व के मूल सिद्धांत के रूप में। अगली क्लास में हम लोग ज्वालामुखी के बारे में पढ़ेंगे और ये आप देखते हैं मुख्य परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी महत्वपूर्ण रहता है और आपकी प्रीलिम्स के महत्वपूर्ण लिए भी महत्वपूर्ण रहता है। आपके कुछ सुझाव हो, सवाल हो तो आप लोग नीचे पूछ सकते हैं, बता सकते हैं और सुझाव जरूर दिया करिएगा। अगर अच्छे सुझाव रहा तो मानने के लिए बिल्कुल ज़रूरी है मानना। चलिए तो मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में मिलेंगे।